हेलो दोस्तों, नमस्कार। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। देखिए आज की लेटेस्ट न्यूज़। मिराज से डरकर नहीं हटे एफ़ सिक्सटीन, इसके पीछे पाकिस्तान की यह थी रणनीति। तो देखिए, पाक अधिकृत कश्मीर में जैश ए मोहम्मद के ठिकानों पर भारतीय वायुसेना की बमबारी रोकने आए पाकिस्तानी वायुसेना के अमेरिका निर्मित एफ़ सिक्सटीन विमान भारत के मिराज 2000 से डरकर नहीं भागे, बल्कि उन्हें पृथ्वी और अग्नि की वजह से पीछे हटना पड़ा। अगर वे ऐसा नहीं करते तो भारत की पृथ्वी तथा अग्नि मिसाइल वन जो पीओके पाक अधिकृत कश्मीर के उस हवाई अड्डे को तबाह कर देती जहां से वे उड़े थे। इसके अलावा पठानकोट और कश्मीर के श्रीनगर हवाई अड्डे पर मिग उनतीस और मिग इकतीस एम के आई लड़ाकू विमान इंजन चालू कर उड़ने के लिए तैयार खड़े थे और उनका मुकाबला करने की ताकत फिलवक्त पाकिस्तानी वायुसेना के पास नहीं है। रक्षा सूत्रों के अनुसार पाकिस्तानी रक्षा सूत्रों के अनुसार दी गई जानकारी बिल्कुल गलत निकली कि पाकिस्तानी वायुसेना ने अपने एफ़ सिक्सटीन विमान मिराज की वजह वजह से पीछे हटा लिए थे। देखिए, हवाई युद्ध में एफ़ सिक्सटीन मिराज पर भारी पड़ता क्योंकि 80 के दशक में अमेरिका ने पाकिस्तान को भारतीय वायुसेना में शामिल मिराज 2000 के मुकाबले के लिए एफ़ सिक्सटीन दिए थे। एफ़ सिक्सटीन अमेरिका वायुसेना आज भी इस्तेमाल करती है और यह विमान अभी भी अपने बेड़े में आप में बेजोड़ है। इस, इससे मुकाबले के लिए भारत ने रूस से मिग उनतीस और सुखोई इकतीस एम के आई खरीदे थे। इन रूसी विमानों से लड़ने के लिए पाकिस्तानी वायुसेना एक अरसे से अमेरिका से एम एटीन मांग रही है, लेकिन अमेरिका ने उसे अभी तक यह नहीं दिए। सूत्रों का कहना है कि जैसे ही मिराज 2000 पाकिस्तानी हवाई सीमा में घुसे तो पाकिस्तानी वायुसेना ने उन्हें खदेड़ने के लिए एफ़ सिक्सटीन भेजे। वे विमान मुकाबला करते उससे पहले ही पाकिस्तानी वायुसेना ने उस अमेरिकी अवाक्स airborne early warning and control system से पठानकोट और श्रीनगर हवाई अड्डे पर उड़ने के लिए तैयार मिग उनतीस और सुखोई इकतीस एम के आई का पता लगा लिया था। ये दोनों विमान चुटकी बजाते ही एफ़ सिक्सटीन को ज़मीन चाटने के लिए मजबूर कर देते। अवाक्स ने ही पाकिस्तानी वायुसेना को यह बताया था कि एफ़ सोलह अगर हवाई मुकाबला करेंगे तो मोबाइल लॉन्चर से लॉन्च की जाने वाली कम दूरी की पृथ्वी और 700 किलोमीटर दूरी तक मार करने वाली अग्नि वन मिसाइल उन हवाई अड्डों पर बरसेगी जहां से एफ़ सिक्सटीन उड़ान भर रहे हैं। पृथ्वी मुजफ्फराबाद के हवाई अड्डे और अग्नि पाक अधिकृत कश्मीर से लगे पाकिस्तान उन चार हवाई अड्डों को तबाह कर देगी जिनका उपयोग पाकिस्तानी वायुसेना कश्मीर सीमा के साथ साथ पंजाब सीमा की रक्षा के लिए करती है। चूँकि पाकिस्तान के पास एफ़ सिक्सटीन बहुत अधिक नहीं बचे हैं, इसलिए पाकिस्तानी वायुसेना ने अपने विमान पीछे हटा लिए थे। अमेरिका से मिले अवाक्स हवाई हमले की चेतावनी देते देने वाला ऐसा सिस्टम है जो उड़ते हुए 400 किलोमीटर के दायरे में यह पता लगा लेता है कि कौन से विमान और मिसाइल हवाई हमले के तैयार हैं। तो ये थी अभी की लेटेस्ट न्यूज़। जय हिंद, जय भारत।